हेलो फ्रेंट्स आप सभी का गाय उरानी ब्लोक्स में बहुत बहुत स्वागते आज की वीडियो में आपको बिल्कुल मार्किट के जैसे फ्रेंज फ्राइज घर पे बनाने का तरीका बताऊंगी तो वीडियो को बना स्केप के पूरा देखें मैंने इस वीडियो में आपको बिल्कुल मार्किट के जैसे फ्रेंज फ्राइज बनाने के छोटे छोटे चोटे टिप्स शेयर किये हैं अगर वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चानल को सब्सक्राइब जरूर करें साथे साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दे तो चलिए अब हम अपने फ्रेंज फ्राइज बनाने के तरीका को देख लेते हैं तो मार्केट जैसा फ्रेंज फ्राइज बनाने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर बड़े साइज के आलू ले लेने हैं अगर आपके पास लेद आलू का इस्तमाल करना है लाल वाली आलू का इस्तमाल नहीं करना है आलू को अची तरीके से छीनने के बाद अब हम अपने आलू को कट करेंगे तो आलू को कट करने का तरीका भी आप यहाँ पर देख ले आलू को कट करने से सबसे पहले आपको आलू के दोनों साइ से हलके हलके किनारों को कट कर देंगे और लंबे लंबे सेप में हम आलो को काट करके तयार करेंगे सबसे पहले आलो को एक साइट से हमें यहाँ पर अच्छी तरीके से पतला पतला काट करके तयार कर लेना है ध्यान रखेंगे ज्यादा पतला भी आपको नहीं करना है एक आल प्रेंस फ्राइब होते बिल्कुल वैसा यहां पे आप देख सकते हो इतना ही मोटा आपका होना चाहिए ज्यादा मोटा भी नहीं ज्यादा पतला भी नहीं बीच के साइज के आप काटोगे तो आपके जो फ्रेंस फ्राइब बहुत ही अच्छे बनकर तयार होंगे जैसे ही आलो को कट कर लेंगे अब हम इने पानी में रखेंगे ताकि जितने भी आलो में स्टार्च हो वो अच्छे तरीके से पानी में निकल जाए तो आलो को डाल करके आपको कुछ देर के लिए आपको इसे पानी में भिगो करके रख देना है इसके बाद एक बड़े से बरतन मे नमक और पानी डाल करके हमएं गर्म कर लेना है जैसे ही पानी हल्का गर्म हो ढाले डाल Cantalo को हमिश्में डाल देंगे आलो डालने के बाद आपको 2-3 मिनट के लिए इनहें आपको गर्म पानी में हल्का सा बॉयल करना है दो से तेन मिनट होने के बाद आलो को आपको अच्छी तरीके से सारा पानी निकाल करके एक बड़े से बरतन में अच्छी तरीके से फैला करके रख लेना है आलो को निकालने के बाद आपको एक बड़े से प्लेट में अच्छी तरीके से फैला करके रखना है जिससे कि आलू में जितने भी पानी हो वो जल्दी से सूख जाए इसको आपको एक साफ तॉलिये से अच्छी तरीके से आलू को अच्छी से पोच करके इसका मौस्टर को अच्छी से सुखा देना है जिसे कि इसमें जितने भी पानी होगा मौस्टोर होगा वो जल्दी से सूख जाएगा और आपके जो फ्रेंच फ्राइए बहुत ही क्रंची बनेंगे इसके बाद हमें इसमें डालना है एक चम्मच अरा रोट एक से देड़ चम्मच मैदा जिसे कि आपके जो फ्रेंच फ्राइए बहुत ही क्रंची बनेंगे अब हम इसमें मिलाएंगे आधी छोटी चम्मच नमक नमक आपने बॉल करते वक्त भी डाला है तो यहाँ पर आप ध्यान से डालेंगे अब मैं यहाँ पर बिल्कुल मार्केट जिसा कलर लाने के लिए रेड फूड कलर का इस्तमाल कर रहे हूँ एक चुटकी रेड फूड कलर डालेंगे और एक से डेड़ चम्मच पानी डाल करके हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है अगर आपके पास फूड कलर है तो आप डालिये ना हो तो टोटली आप इसे स्किप कर सकते हो इन्हें अच्छी तरीके से आलूओ में मिक्स करने के बाद हमें इसे रख देना है दो से तीन मिनट के लिए डिरेक्टी आपको फ्राई नहीं करना है हलका से इसे सूखने देना है इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे आलो को फ्राई करने के लिए आपको एकदम घर्म तेल की जरूरत है सबसे पहले आप तेल को एकदम हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे फिर गैस की फ्लेम को आपको मीडियम कर देना है तभी आप अपने आलो को इसके अंदर डालेंगे आलो को डालने के बाद आपको इसे हलके हलके हातों से सबी और से चला देना है और medium to low flame पर आपको एकदम हलके हलके fry करना है जिससे कि आपके जो french fry यह बहुत ही ज़्यादा crunchy और बिलकुल market की तरह घर पर बनकर तयार होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी जो potato fries है उसकी color change होने लगी है एकदम crunchy बनने लगी है तो इसे तरीके से आपको एकदम medium to low flame पर अच्छी तरीके से fry करना है तो यहाँ पर हमारी potato fries बनके तयार है तो इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपके भी घर पर french fry बनके बहुत ही अच्छी और tasty बनकर तयार होगी एक बार का हमारा यहाँ पर french fry बनके तयार है तो अगली बारी में जब भी आप डाले तो gas की flame को आप एकदम ही लो कर दे काला नमक डाल करके इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा हम बढ़ा देंगे अगर आप चाहो तो यहाँ पर उपर से मैगी मसाला भी छिड़क सकते हो जिससे कि इसकी टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाती है अगर आपने अभी तक यह ट्राई नहीं किया है तो आप जर करें और कमेंट मेरे साथ जरू शेयर करें कि आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी तो फ्रेंड्स आशा करती हूं आप लोगों को यह रेसिपी पसंद आई होगी बहुत दिनों के बाद मेरे चैनल पर रेसिपी जा रही है उसके लिए सौरी आशा करती हूं आप लोगों को यह रेसिपी जरूर पसंद आएगी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें